नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो की मदद से राष्ट्रीय गणित दिवस पर आयोजित होने वाले श्रीनिवास रामानुजन टैलेंट search test in mathematics 2022 की परीक्षा से संबंधित अति महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। और यह जानकारी लेटेस्ट जानकारी है जिसे जानना प्रत्येक परीक्षार्थी को जरूरी है। तो चलिए एक एक जानकारी को हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। तो जिस समय नोटिफिकेशन जारी की गई थी, यानी कि इससे रिलेटेड इस प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित जानकारियां दी गई थी विभाग की ओर से, तो उस समय परीक्षा की तिथि दो ही दिन निर्धारित की गई थी और वह परीक्षा तिथि 10 और 11 दिसंबर, यानी कि 10 दिसंबर 2022 और 11 दिसंबर 2022 को बताई गई थी। लेकिन परीक्षार्थियों की संख्या जब बढ़ी तो उसमें परीक्षा की तिथि को विस्तार किया गया और वह पाँच तिथि में अब परीक्षा संपन्न कराई जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग यह भी जान लेते हैं कुल आवेदन, यानी कि आवेदन करने वाले विद्यार्थियों की संख्या एक लाख इकतालीस हज़ार दो सौ छिहत्तर इतने अभ्यर्थियों ने, इतने परीक्षार्थियों ने आवेदन किया है और इस प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेंगे। तो शुरुआती दौर में परीक्षा की जो तिथि थी वह दो ही दिन निर्धारित किया गया था, 10 दिसंबर और 11 दिसंबर 2022 को। जब परीक्षार्थी की संख्या अधिक हुई तो इसे पाँच दिन अब शेड्यूल के तहत जारी किया जाएगा और परीक्षा ली जाएगी। तो इसमें पहले दिन में 10 दिसंबर को जो परीक्षा होगी वह छठा, सातवां, आठवां क्लास के लिए परीक्षा संपन्न कराई जाएगी। उसके बाद 11 दिसंबर को नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवें क्लास की परीक्षा होगी। फिर उसके बाद जब अधिक आवेदन हुआ तो जहां जिस जिला में अधिक आवेदन प्राप्त हुआ है तो वहां 12 दिसंबर को भी परीक्षा संपन्न हुई होगी। उसके बाद 13 दिसंबर को भी परीक्षा संपन्न होगी और 14 दिसंबर को भी संपन्न होगी। तो यह जानकारी आपको एडमिट कार्ड के तहत मिलेगी। जब आप एडमिट कार्ड निकालेंगे तो उसमें परीक्षा तिथि अंकित होगी कि आपकी परीक्षा 10 दिसंबर को है या तो फिर 11 दिसंबर को है या तो फिर 12, 13, 14 दिसंबर को, उससे कंफर्म हो जाएगा एडमिट कार्ड की सहायता से, यानी कि प्रवेश पत्र की सहायता से। इसमें और एक बात बताई गई है कि मॉक टेस्ट 9 दिसंबर को होगी, यानी कल मॉक टेस्ट के तहत आपको प्रश्न किस प्रकार से अपने लैपटॉप की सहायता से या तो फिर मोबाइल की सहायता से परीक्षा देनी है, उसका पहले एक दिन मॉक टेस्ट होगा और वह कल उसकी तिथि निर्धारित की गई है। तो ज़रूर जितने भी परीक्षार्थी हैं इस मॉक टेस्ट में ज़रूर शामिल होंगे, तभी आप परीक्षा में सही रूप से बैठ करके परीक्षा को दे सकते हैं लैपटॉप या तो फिर अपने एंड्रॉयड मोबाइल की सहायता से। परीक्षा में यह निर्धारित किया गया है, बताई गई है लेटेस्ट जानकारी के तहत कि लैपटॉप आपको ले जाना होगा या तो फिर लैपटॉप नहीं है तो एंड्रॉयड मोबाइल की सहायता से आपको उन प्रश्नों का जवाब देना होगा। वहाँ पे परीक्षा में जब परीक्षा हॉल में जाएंगे तो वहाँ पे सारी जानकारी आपको दी जाएगी और किस प्रकार से क्वेश्चन आपके लैपटॉप पे आएगा या तो फिर एंड्रॉयड मोबाइल पे आएगा, वह सारी जानकारियाँ वहाँ पे दी जाएगी। इसके बाद परीक्षा केंद्र की बात कर लें तो सभी राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय तथा सभी राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान में परीक्षा केंद्र बनाया गया है। अब बात की जाए कि प्रवेश पत्र, तो प्रवेश पत्र आज के दिन से ही यानी कि 8 दिसंबर 12 बजे से प्रवेश पत्र निकलना प्रारंभ हो गया है। कुछ अभ्यर्थियों का प्रश्न था, कमेंट के माध्यम से हमें जानकारी मिली कि यदि आज 8 दिसंबर को हम प्रवेश पत्र ना निकाल पाएँ तो क्या अगले दिन निकाल पाएंगे या नहीं। तो ऐसा नहीं है, 8 दिसंबर से प्रवेश पत्र निकालने की प्रक्रिया यानी कि प्रारंभ हो चुकी है। आप अगले दिन भी 9 को भी निकाल सकते हैं, यानी कि 8 9 दो दिन में निकाल करके यदि आप 9 को नहीं निकाल पाए तो 10 के मॉर्निंग यानी सुबह सवेरे ही निकाल करके आप परीक्षा में बैठ सकते हैं। इसका लिंक इस प्रकार से है, B C S T dot O R G dot in, या तो फिर इस पे W W dot B M S Bihar dot O R G, यानी इस पे इस लिंक की सहायता से आप एडमिट कार्ड आसानी से निकाल सकते हैं। तो आज 12 बजे से प्रारंभ हो चुका है, तो आज बहुत सारे अभ्यर्थी निकाले ज़रूर होंगे। उसके बाद आज जो नहीं निकाल पाए कल ज़रूर से ज़रूर एक दिन पहले ही, परीक्षा के एक दिन पहले ही निकाल करके एडमिट कार्ड आप निर्धारित कर लेंगे, निश्चित हो जाएंगे कि हमारी परीक्षा किस डेट में है, क्योंकि परीक्षा की जो तिथि है वह अब 5 यहाँ पे निर्धारित की गई है, 10, 11, 12, 13, 14। तो किस तिथि में आपकी परीक्षा होगी यह इसी एडमिट कार्ड की सहायता से आपको जानकारी मिलेगी। तो बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। Thanks for watching, good bye.